मासंगा कुरूंदा गिर वोई तीन करेक्टर पर फोकस्ट हैं जिनका नाम है शुन इचिका और अमाया शुन अपने जिन्दगी से बहुत ही बोर्ड रहता है क्योंकि इसकी लाइफ में कुछ भी खास नहीं हो रहा हुता लेकिन एक दिन जब वो स्कूल जाता है वो एक ऐसी डेटलिक गेम में फच जाता है जहां से अगर उसे जिन्दा निकलना था तो उसे गेम को जीतना ही पड़ेगा जो भी स्टार्ट होती है जहां पर हम क्लासरों में शुन को उसके क्लासमेट्स के साथ एक डारोमा डॉल के साथ ट्रैप देखते हैं डारोमा डॉल स्टेंजली जिन्दा था और इन सब को अपने साथ डारोमा गेम कहलने पर मजबूर कर देता है इस गेम में डारोमा डॉल सब को अपना पीट दिखाते हुए गाना गाता है और अचानक से पीछे पलड़ जाता है पीछे मुडने पर सब को भी नहीं लेडो ले श्टेचू बनना रहता है अगर कोई जरा सब हिला तो डॉल उसे मार देगा सब बहुत घबरावे वेते और इसी लेडर से वो लोग गेम नहीं खेल पाते तो डारोमा डॉल जो भी हिलता उसको वो मार डालता इसे बचने का बस एक ही रास्ता था कि डॉल के पीछे एक बटन है जिसे इन लोगों को वक्त खतम होने से पहले प्रेस करना पड़ेगा कलाश में सुन और एक लड़के के अलावा बागे सब की मौत हो चुकी थी ये दोनों मिलकर बटन को प्रेस कर देते हैं और गेम को जीत लेते हैं लेकिन सर्प्राइजिंग अब उस दूसरी लड़के का सर एक्स्प्लोड हो जाता है और उसकी भी मौत हो जाती है यानि कि गेम का बस एक ही इंसान जीच सकता है जो बटन को खुद प्रेस करेगा डारमा गेम खतम हो जाती है और डारमा डॉल शुन से कहती है कि बिली आएगी और सब को खा जाएगी शुन को ये समझ नहीं आता फिर क्लास के डोर्स खुल जाती है और शुन बाहर अपने बच्पन की दोस्त इचिका को देखता है इचिका अलग क्लास के स्टूरेंट थी और उसकी क्लास में भी सेम ऐसे चल रहा होता है जिसमें अब बस अकेली जिन्दा थी अब शुन और इचिका स्कुल से बाहर निकलने की कोशिश करता है लेकिन सारे रस्ते बन थे इसलिए उसकुल के जिम में जाते हैं जहां पर कुछ और स्टूरेंट थे जो डारूमा गेम में बच गए थे अब नोटिस करने बाली वात ये थी कि इन में से कुछ लोगों ने चुही की कॉस्टिम्स पहनी हुई थी जिम के फ्लोर पर बड़े बड़े लेटरस में एक पहली लिखी हुई थी कि बिल्ली से वही बचेगा जो बिल्ली की घंटी लगाएगा यानि कि अब दूसरी गेम भी शुरू हो चुकी थी जिसका नाम है माने की कोकेशी जिम के फ्लोर में से एक बड़ी से बिल्ली बहार आती है और इस सबको एक एक करके खाने लगती है शुन नोटिस करता है कि बिल्ली उन्ही को मार रही थी जो उन्हेंने चुही की ड्रेस पहने हुई थी वो सबको जल्दे से ड्रेस उतारने को कहता है बिल्ली अप शान्त हो जाती है लेकिन कुछ तिर बाद बिल्ली फिर से दुबारा इन पर हमला करने लगती है शुन और नीची का को एक बेल नीचे मिलती है जिने इने बिल्ली के गले में लगी हुई रिंग के अंदर डालना था ऐसा करने पर ये लोग दूसरी गेम भी जीच जाएंगी इनमें इस एक लड़का जो बास्केट बॉल में बहुत से स्किल्ड था वो बेल को रिंग में फेकता है लेकिन बिल्ली बेल को अपने हाथों से रोक लेती है शोन और इचिका मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसमें ये लोग बेल को एक बास्केट बॉल में छिपा देते हैं शोन और इचिका अब दो बास्केट बॉल बिल्ली के रिंग में वेकते हैं जिससे बिल्ली कन्फूस हो जाती है शौन बिल्ल को रिंग में almost डाली देता है कि बेल रिंग से टकरा कर rebound हो जाती है तबी आमाया आकर बेल को रिंग में डाल देता है क्योंकि बस इची का शौन और आमाया नहीं टास्को पूरा क्या रहता है बिल्ली उनका ही नाम लेती है as winners दो तिन स्टुएंट्स जो अभी भी बचे हुए थे अमाया उन्हें मार डालता है अमाया का मानना था कि बस ताकतवर लोग को ही जीने का हक है उसे इन गेम में मज़ा आने लगा था अब बिल्ली के मूँ में से एक बेहुस करने वाली गैस बाहर आती है अब हम देखते हैं कि जितने बचे बचे हैं उस बड़ी सी क्यूब में है जो कि आस्मान में फ्लोट कर रही थी इसमें ना अंदर जाने का कोई रस्ता है और ना ही बाहर आने का क्योंकि अंदर अमाया को होश आ जाती है और ओ देखता है कि उसके रूम में इची का नहीं थी रूम में दो अलग स्टुइंट्स हैं जो सुनचे कहते हैं कि तीसरी गेम जल्दी शुरूर आने वाली है रूम की डोर खुल जाती है जहां पर हम चार उड़ते वे डॉल्स को अंदर आते देखते हैं और यह सब लोग अपने साथ कोकेशी गेम खिलने को कहते हैं इस गेम में बीच में बैटा हूँ आदमी को चार डॉल्स गाना गातवे घूमेंगे और गाना खतम होने पर उसे गेस करना पड़ेगा कि उसके पीछे कौन सी डॉल है गलत जवाब यानि कि उसकी मौत पक्की शौन चाला की से ये गेम भी जीच जाता है और इससे होता ये है कि डॉल्स डेस्ट्रोय हो जाती है डॉल्स के डेस्ट्रोय होने पर उनमें से एक चावी बाहर आती है जो अप्शौन रूम से बाहर आता है उसे वहाँ पर इची का मिल जाती है बाकी कुछ लोग भी मिलते हैं और इन सब के सामने एक entrance थी, जिसके खोलने के लिए इनने साथ चावियों के जरुट थी, सब अपनी चावियां अंदर डालते हैं, और गेम की next level में आगे बढ़ जाते हैं, अंदर पहुंचने पर चौती गेम सुरू हो जाती है, जिसका नाम है Shirokun, इस गेम में एक सफेद भालू इन सब से सवाल पूछता है, अगर सब ने सच बताया, तो ये गेम हो जीट जाएंगे, लेकिन अगर किसी एक ने भी जूट कहा, तो इनने टाइम देगा, ताकि ये लोग सक्स को ढूंड कर भालू को सौब दे, और फिर भालू उसे मार डालेगा, अब भालू के हर सवाल पर जब भी ये लोग जवाब देते, तो भालू इन से कहता है कि तुम मेंसे कोई एक जूटा है, जल्दी तुम लोग डिसाइड करके उसे मुझे सौब दो, वरना मैं तुम सब को मार दूँगा, अगर ये लोग आपस में जगड कर दो बच्चों को भालू को मारने के लिए वोट कर देते हैं, लेकिन जब तीसे सवाल के जवाब में भी भालू यही कहता है कि तुम मेंसे कोई जूटा है, शौन भालू को ही जूटा बताता है, तुम ही जूटे हो, तुम कुद को सफेद भालू बताते हो, लेकिन अंदर से तुम काले हो, तुम एक इविल बालू हो इसे के साथ बालू पिगल कर यही मर जाता है और यह पांच गेम की फाइनल राउंड में पहुंच जाते हैं आखरी गेम में मार्तियोंस का डॉल्स बहार आती हैं जो इन्हें गेम्स के कुछ रूल्स बताती हैं नेक्स गेम का नाम था किक दग कैन स्टिक्स की मदद से यह लोग लोटरी करते हैं जिसमें आमया को सबसे छोटी स्टिक मिलती है इस गेम में इन पांचों में जिक कोई एक डेवल बनेगा और बाकी चार उससे चुपेंगे संसेट के पहले इन बाकी चार को डीमन को हराना है यानि कि उन्हें कैन को लात मार कर अपनी जगह से हटाना है लेकिन जो भी कैन को लात मारेगा वो मारा जाएगा यानि कि बाकी तीनों को बचाने के लिए किसे एक को अपनी सैक्रिफाइस देनी पड़ीगी सब लोग आमया से छिपने लगते हैं लेकिन आमया तीन स्टुइंट्स को पकट कर बंदी बना लेता है अब शुनी अकेला बच जाता है जो कि साम होने से पहले एक लोह का आर्मर पहन कर बाहर आता है ताकि आमया उसके चेहरे को ना देख पाए गेम के रूल्स के मुताबिक आमया जब तक किसी का चेहरा ना देख ले उसे बंदी नहीं बना सकता शुन ने जो आर्मर पहना तो वो बहुत ही भारी रहता है इसलिए आमया शुन की फेस को इजली रिविल कर देता है लेकिन शुन आमया का हाथों में लोहे की जनजीर बांद कर समंदर में चलांग लगा देता है आमया भी इससे बिल्डिंग के एच्की और खीचे चला जाता है और खुद को बचाने के लिए शुन को उपर खीचिने लगता है लेकिन शुन आर्मर से बाहर निकल जाता है और बिल्डिंग की दूसरी और से उपर चड़ जाता है आमाया देख लेता है और दोनों कैन के और भागने लगता है शुन कैन को किक कर देता है लेकिन यहाँ पर कोई भी एक्स्प्लोशन नहीं होता वो दोनों अब भी जिन्दा थे तब भी डॉल्स वहाँ पर आती है और इसे कहती हैं कि यह सब बस एंजोर्मेंट के लिए था और इस गेम में सब जिन्दा बचेंगे यहाँ पर कोई नहीं मरेगा और यह सुन कर सब लोग खोश हो जाते हैं डॉल्स उने खाने के लिए आइस क्रीम देते हैं और लोग खोश हो कर आइस क्रीम खाने लगते हैं तब इस वो नोटिस करता है कि उसकी आइस क्रीम के स्टिक पर विनर लिखा था जब वो इचिका के और देखता है तो इचीका के आज के इस के स्टिक पर डेथ लिका था यहाँ पर मार्थियोस की डॉल्स के अंदर से एक और इविल डॉल बहर आती है और जिसकी भी आज की उस्टिक पर डेथ लिका था उन सब को लेजर से डिसिंटिग्रेट कर देती है मुवी के फाइनल सिन में हम शौन और अमाया को क्यूब के ऊपर खड़े होते देख पाते हैं जिसे पूरी दुनिया अब गौड चिल्डरन का टाइटल ले चुकी थी अमाया बहुत ही खुश था लेकिं शौन अपने आप से हार चुका था वो कहता है कि भगवान जैसा कुछ नहीं होता है और पीचे से डॉल्स उसे ठीक करते हुए कहती हैं कि भगवान होते हैं इस गेम के असली मकसद तुम्हें भगवान के पास लाना ही था और वहां पर गौड आता है यह वही बुड़ा रहता है जिसे हमने मुवी के बीच में देखा था और इसी के साथ मुवी एंड हो जाती है आगे की स्टोरी हमें As The Gods Will Do में कंटीनी होगी जिसका एक्स्प्लेंशन में तभी करूँगा अगर आप इस वीडियो को धीर सारा प्यार देंगी अब एक्स्प्लेंशन की बात करें तो एंडिंग में हम जिस बुड़े आदमी को गौड कहकर जान पाते हैं दरसल इस गौड का नाम है कामिनो कोजी कामिनो मोरा कामिनो कोजी बहुत पहले एक इनसान हुआ करता था जिसे माना नाम के एक गौड ने जबरदस्ती पावर देकर उसे भी गौड बना दिया था कामिनो कोजी अब इस दुनिया में इसे उप चुका था इसलिए वो इक गेम्स करने करता है ताकि उसकी जगए एक रिप्लेस्मेंट डूण सके और उस बंदे को गौड बना सके रिलीजे स्वे में इन पाँचो गेम्स का असलि मक्सिद भी यही है कि आपको गौड के और लीड करे मतलब इस पाँच गेम आपको भगवान तक पहुँचाने के लिए एक सीडी का काम करती है